आंखों में नींद भर जाए पर सोना नहीं है, यही समय है कुछ करने का मेरे दोस्त, इसे खोना नहीं है। निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, इसमें लोगों को बहुत कंफ्यूजन रहता है, पर आप कंफ्यूज नहीं होंगे। देखिए जो नाम है वहां की वस्तु दिखेगी। निकट दृष्टि दोष नाम ये है, यानी इसमें जो निकट की वस्तु है ये स्पष्ट दिखेगी। कैसी दिखेगी? स्पष्ट, ठीक, स्पष्ट दिखेगा। और जो दूर की वस्तु है ये स्पष्ट नहीं दिखेगा। ऐसा नहीं है कि दूर की वस्तु दिखाई ही नहीं देगी, दिखाई देगी लेकिन वो स्पष्ट यानी साफ सुथरा नहीं दिखाई देगी। नजदीकवा में है जो साफ दिखाई देगा। मान लीजिए जैसे आप सड़क पे खड़े हैं, किसी लड़की को देख रहे हैं, अब है वो परी जैसी लेकिन आपको चुड़ैल लग रही है। क्यों? क्योंकि स्पष्ट नहीं दिखेगा। उधर से वो आपको आंख मारी, आपको दिखेगा ही नहीं क्योंकि दूर की वस्तु नहीं दिखाई देगा। अब आपके पास आई, लेटर देकर चली गई, आप लेटर को एकदम नज़दीक से पढ़ रहे हैं तो लिखा है मेरे प्योर, तुम सड़क के बीचों बीच खड़े हो, किनारे हो जाओ वरना ट्रक कुचल के चली जाएगी। तो आप लेटर पढ़ पा रहे हैं यानी नज़दीक का पढ़ ले रहे हैं, तो इसमें निकट की वस्तु दिखाई देगी, दूर की वस्तु दिखाई देगी लेकिन वो स्पष्ट नहीं दिखाई देगी। अब इसका कारण क्या है वो जान लेते हैं। देखिए ये इस तरह से ऐसे रहता है नेत्र, ये मान लीजिए कोई नेत्र हो गया और ये है नेत्र लेंस, आंखों में उत्तल लेंस है तो ये उत्तल लेंस, और इधर ये कोई है पापा की परी, ठीक, इसको आप देख रहे हैं। अब होगा क्या, इसका प्रतिबिंब नेत्र के रेटिना पर जब बनेगा तब जाके ये दिखाई देगा बढ़िया से, लेकिन इसका प्रतिबिंब रेटिना पर बनने के जगह उसके पहले बन जा रहा है। देखिए यही बन जा रहा है, ये जो स्थान है ये क्या है, रेटिना, यानी आंख का वह बिंदु जहां प्रतिबिंब बनता है, लेकिन प्रतिबिंब तो पहले बन जा रहा है। तो अब देखिए इसका कारण हम जानते हैं कि ये ऐसा हुआ क्यों, ठीक, ये है यहाँ पर इसका प्रतिबिंब बना, तो यानी फोकस दूरी जो है ये हो जाती है कम। पहला कारण क्या है, फोकस दूरी का कम होना। अब नेत्र का गोला देखो यही प्रतिबिंब बन जा रहा है, अगर यहाँ पर ये रेटिना होता तो मस्त स्पष्ट दिखता, लेकिन ये उससे बड़ा है, तो यानी फोकस ये नेत्र के गोले का बढ़ जाना। दूसरा कारण ये है, या इसी को लिख सकते हो कि लेंस और रेटिना की दूरी का बढ़ जाना, तो ये क्या है कारण, यानी नीचे की वस्तु साफ सुथरा दिखाई देगी, दूरिया की वस्तु साफ सुथरा नहीं दिखाई देगी। कारण क्या है, फोकस दूरी का कम हो जाना, नेत्र लेंस और रेटिना के बीच की दूरी का बढ़ जाना। अब इसको ठीक ठाक करना चाहेंगे तो इसके निवारण के लिए हम प्रयोग करते हैं अवतल लेंस। क्या प्रयोग करते हैं, अवतल लेंस। अभी इसका ट्रिक भी बताएंगे और आपका कंफ्यूजन दूर हो जाएगा, भूल नहीं पाएंगे। देखिए जब अवतल लेंस लगेगा तो क्या हो जाएगा, ये नेत्र हो गया, अब क्या किया जाएगा, आपका जो चश्मा है उसमें क्या दे दिया जाएगा, अवतल लेंस। ये है अवतल लेंस। अब यहाँ से कोई पापा की परी है और ये इसको आप देख रहे हैं, ये इसका चुंडी बना दे रहे हैं, बाल बना दे रहे हैं, तो ये जैसे इसका प्रकाश किरण यहाँ गया तो ये भेज देगा इसके पास कि जाओ। अब ये ठीक ठाक इसको जाके रेटिना पर मिला देगा और आपको ये एकदम स्पष्ट दिखाई देगा। ये करता क्या है, ये है तो दूर लेकिन इसको थोड़ा नज़दीक में लाके दिखाई देता है। तो नाम इसका निकट दृष्टि दोष क्यों पड़ा, क्योंकि ये दूर की वस्तु को पास ला देगा, यानी निकट ला दे रहा है, इसीलिए इसका नाम निकट दृष्टि दोष पड़ा है। ठीक, तो ये मत रहिए कंफ्यूजन में मत रहिएगा कि निकट दृष्टि दोष यानी निकट की वस्तु नहीं दिखेगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो नाम रहेगा वहां की वस्तु दिखेगी। नाम है निकट दृष्टि दोष यानी निकट की वस्तु दिखेगी, नाम है दूर दृष्टि दोष, दूर की वस्तु दिखेगी। जैसे ही आपने चश्मे में प्रयोग किया अवतल लेंस, अब आपको दूर की वस्तु दिखाई देने लगी। यानी अब अगर कोई लड़की आपको आंख मारे तो ले जाके बड़का पथरा मार दीजिए कि बराबर तुम आंख मारो हम पथरा मारेंगे। अवतल लेंस क्या करेगा, दूर की वस्तुओं को दिखाएगा, तो उत्तल क्या करेगा, पास की वस्तुओं को दिखाएगा। दूर दृष्टि दोष या इसी को दीर्घ दृष्टि दोष नाम से जानते हैं, अंग्रेजी में हाइपरमेट्रोपिया इसको समझते हैं। देखिए नाम है दूर दृष्टि दोष, यानी दूर की वस्तु दिखेगी, दूर की वस्तु एकदम स्पष्ट दिखेगी, और जो पास की वस्तु है ये स्पष्ट नहीं दिखेगी, यानी ये अस्पष्ट दिखेगी। तो नाम से क्लियर, दूर की वस्तु एकदम साफ सुथरा दिखाई देगी, पास की वस्तु अस्पष्ट यानी थोड़ी धुंधली दिखाई देगी। कारण क्या है, देखिए ये है छोटिया, इसको देख रहे हैं तो इसका जो प्रतिबिंब है ये बनना चाहिए रेटिना पर, लेकिन बन जाता है रेटिना के पीछे, तो इसीलिए ये अच्छे से दिखाई नहीं देता। देखिए ये कहाँ मिल रहा है प्रकाश किरण, रेटिना के पीछे। अब इसका कारण क्या है वो जान लेते हैं। देखिए इसकी जो फोकस दूरी है, ये देखिए रेटिना पर रहता है तो यानी नेत्र के ठीक ठाक में है, दिखाई देगा, लेकिन रेटिना से पीछे है तो जो फोकस दूरी है ये बढ़ जा रही है। ठीक, यानी पहला कारण फोकस दूरी का बढ़ जाना। दूसरा देखिए, अगर इसके हिसाब से यहाँ पर रेटिना होता तो ये ठीक ठाक दिखाई देता, लेकिन ये तो पहले है, यानी नेत्र का गोला, ये जो नेत्र का गोला है इसका व्यास क्या हो गया है, कम हो गया है। दूसरा का कारण नेत्र के गोले का व्यास कम होना, या इसी को और हम क्या कह सकते हैं, नेत्र लेंस और रेटिना के बीच की जो दूरी है ये भी क्या हो जाती है, कम। तो यहाँ जहाँ नेत्र है यहाँ नेत्र लेंस रहेगा, यहाँ क्या लिख देंगे, नेत्र लेंस।
ठीक, तो नेत्र लेंस और रेटिना के बीच की दूरी कम होना, नेत्र के गोले के व्यास का कम होना, फोकस दूरी का बढ़ जाना। अब इसको ठीक करना है तो देखो करेंगे क्या, ये है आंख नॉर्मली और इसको दूर करने के लिए हम अपने चश्मे में प्रयोग करते हैं उत्तल लेंस। कौन सा लेंस? उत्तल। तो यानी ये अगवा यही क्या करेंगे, उत्तल लेंस लगा देंगे। अब इसकी जो प्रकाश किरण है ये इसको कहेगा थोड़ा पास हो जाओ, तो ये देखो इसके पास भेज दिया। अब यहाँ से ये डायरेक्ट आता है रेटिना पर मिल जाएगा और हमको ठीक ठाक दिखाई देने लगेगा। ठीक, तो दूर दृष्टि दोष यानी दूर की वस्तु साफ दिखेगी, निकट दृष्टि दोष निकट की वस्तु साफ दिखेगी। अब इसको जल्दी से फोटोकॉपी कर लो। <clears throat> देखिए इसका नाम दूर दृष्टि दोष क्यों पड़ा वो समझते हैं। ये वस्तु पास में है, इसको ये थोड़ा दूर में होकर दिखाता है। ये चश्मा लगाएंगे जैसे उसमें रहेगा उत्तल लेंस, तो ये इसको थोड़ा दूर करके दिखाएगा, इसीलिए इसका नाम है दूर दृष्टि दोष। चलिए देखते हैं निवारण में कौन सा लेंस प्रयोग करते हैं। इसका जो ट्रिक, ट्रिक आप याद करिएगा, दो का तीन और तीन का चार। अब आप कहेंगे कि ये क्या है, गिनती पढ़ाने लगे हैं सर जी। देखिए दो का मतलब दोष, यानी दो अक्षर रहेंगे दूर, ठीक। इसका निवारण होगा तीन अक्षर से, यानी उत्तल से। देखिए इसमें दो अक्षर और इसमें तीन अक्षर, तो दो दूर का उत्तल। अब तीन का है चार, यानी निकट, इसमें कितने अक्षर? तीन, इसका निवारण चार अक्षर का, यानी अवतल। तो याद रखिएगा दो का तीन यानी दूर का उत्तल और तीन का चार यानी निकट का अवतल। एक होता है जरा दृष्टि दोष। क्या होता है? जरा दृष्टि दोष। इसके निवारण के लिए हम उपयोग करते हैं फोकल लेंस, या कह लीजिए बाईफोकल लेंस। कौन सा? बाईफोकल, हिंदी में कहते हैं द्विफोकस लेंस। अब ये क्या होता है वो जान लेते हैं जरा। देखिए जो दर जरा दृष्टि दोष है, जैसे ही आपकी उम्र धीरे धीरे बढ़ेगी तो आपको न निचके का दिखाई देगा और न दूर का दिखाई देगा ठीक ठाक। तो आपका जो चश्मा रहेगा, ये मान लीजिए आपका क्या है, चश्मा, तो इसमें दो तरह के लेंस प्रयोग किए जाएंगे। ये जो ऊपर रहेगा ये अवतल के, अवतल के लिए, और ये जो नीचे रहेगा ये उत्तल के लिए। देखिए ऊपर जो है ये अवतल है, यानी ये दूर की वस्तु को आपको दिखाएगा, और नीचे है उत्तल, यानी ये आपको पास की वस्तुओं को दिखाएगा। तो ये आज हम समझे निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष, साथ में बोनस में समझ लिए जरा दृष्टि दोष। तो ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।